गत शुक्रवार को सूरत में मोबलिंचिंग के विरोध में लघुमती समाज द्वारा निकाली गई रैली हिंसक साबित हुई और उस रैली में पुलिस और मुस्लिम भीड़ के बीच काफी घर्षण हुआ, जिसके तहत घटना को चार से पांच दिन बीतने के बाद भी पुलिस द्वारा उस घटना के तहत सभी मुस्लिम लोगों को धरपकड़ का दौर शुरू किया गया है। आपको बताते चले कि गत रोज पुलिस द्वारा करीब 40 से अधिक लोगों को हिरासत में लिया गया है। उल्लेखनीय है कि सरकार पक्ष में सभी का रिमांड नहीं मांगा गया, जिसके बिना पर कोर्ट द्वारा सभी को ज्यूडिशियल कस्टडी में रखने का हुक्म दिया गया है। आपको बता दें कि दूसरी ओर इस घटना में जो पहले पकड़े गए लोग थे, उन लोगों की जामीन अर्जी पर आज सुनवाई का दिन है। शहर के कांग्रेस अग्रणियों द्वारा भी पुलिस कमिश्नर को इस मामले में मौखिक रजूआतें की गई। निर्दोष लोगों के खिलाफ कार्यवाही नहीं करने की अपील भी उन लोगों द्वारा की गई। उसी दौरान गत रोज पुलिस द्वारा सूरत के चौक बाजार, बड़ेखा चकला और नानपुरा में धरपकड़ का दौर शुरू किया गया था। रिपोर्ट बाय परवीन पठान, SAMACHar INDIA NEWS, सूरत।